जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में एक फर्स्ट हाफ में sell off then second half में एक वॉलेटिलिटी के साथ जो है वो ट्रेंड जो है वो बनता हुआ दिखाई दिया। चाहे हम निफ्टी की बात करें चाहे बैंक निफ्टी की बात करें, दोनों में ही एक आ, आ, जो है आज थोड़ा दबाव जो है वो देखने को मिला। क्या रीज़न है इस दबाव का, किस वजह से हम लोगों को ये सेल ऑफ जो है वो देखने को मिला है, कल हम किस तरीके से जो है वो ट्रेड कर सकते हैं, क्या पूरी सिचुएशन हो सकती है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आज के दिन की, तो ओपनिंग जो है फ्लैट हुई, उसके बाद दो जो है वो ग्रीन कैंडल बनी, चाहे वो बैंक निफ्टी की बात करें निफ्टी की बात करें, और उसके बाद एक सडन सेल ऑफ डिप जो है हमें आता हुआ दिखाई दिया। और ये डिप काफ़ी एग्रेसिव जो है वो बनता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि टॉप से अगर हम बॉटम की बात करें तो लगभग जो है निफ्टी के अंदर 135 पॉइंट का फॉल, बैंक निफ्टी के अंदर अगर हम देखें तो लगभग साढ़े चार सौ पॉइंट का फॉल, एक परसेंट के आसपास का फॉल जो है वो देखने को मिला। उसके बाद पूरे दिन मार्केट जो है वो वॉलेटाइल टू साइडवेज जो है वो हमें देखने को मिला। और क्योंकि ग्लोबल पिक्चर जो है वो अच्छी थी, ग्लोबल मार्केट से कोई दिक्कत का सबब नहीं बना हुआ था। अडानी और अडानी स्टॉक्स की वजह से पूरा मार्केट का माहौल आज के दिन भी ख़राब होता हुआ दिखाई दिया। सारे स्टॉक्स में लोअर सर्किट या जो एफ एन ओ वाले स्टॉक हैं वो पाँच से सात परसेंट नीचे जो है वो हमें होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक दिक्कत का सबब सर्टेनली पूरे मार्केट के लिए बना हुआ है। अभी भी अडानी स्टॉक्स का सरदर्द जो है वो मार्केट को छोड़ नहीं रहा है। तो इस मार्केट को ट्रेड किस तरीके से करें हम लोग, सबसे पहले वो हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। देखिए टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन नाइन्टी थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हमारे ऑलरेडी हैं। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया, you can join our Telegram group. यहाँ पे हम लोगों ने क्या शेयर किया था आज आज के दिन के लिए, फॉर निफ्टी सत्रह हज़ार सात सौ अस्सी आठ सौ पच्चीस very important support zone, fresh selling momentum will emerge below this level only. इस लेवल के नीचे गया, पचास साठ पॉइंट अपने को मिले। रेजिस्टेंस लेवल नौ सौ नौ सौ पच्चीस था, वहीं से रिजेक्ट होके हम लोगों को एक रेजिस्टेंस पे, अब मैंने आपको बोला भी था we can play sell at resistance buy at support. Market ने resistance sell at resistance play किया और वहां से एक बहुत अच्छा ट्रेड अपने को डाउन साइड का आ, देखने को मिला है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको बैंक निफ्टी का भी जो है वो ट्रेड बताया था कि बैंक निफ्टी के अंदर इकतालीस हज़ार दो सौ, दो सौ पचास वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। Fresh selling momentum would emerge below this level only. और अगर आप देखो तो बैंक निफ्टी का लो इकतालीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास के आसपास ही है और वहीं से मार्केट जो है वो घूमता हुआ दिखाई दे। एक बार के लिए पियर्स किया दो सौ, दो सौ पचास की रेंज, बट अगर आप यहाँ पे मैं ट्रेंड लाइन भी 250 के एरिया पे ड्रॉ कर देता हूँ तो यू कैन सी कि 250 के नीचे ज़्यादा देर बैंक निफ्टी टिक नहीं पाया है। तो ये एक बहुत क्रिटिकल लेवल के आसपास जो है आज के दिन बैंक निफ्टी बंद हुआ है। अब कल का क्या भाई, सब लोगों को जानने की उत्सुकता है कि अब क्या होगा, क्योंकि आ, सब लोग यही पूछ रहे हैं संचित भाई यार ग्लोबल पिक्चर तो बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, नैस्डैक बढ़े पे बढ़ते पे बढ़ता जा रहा है, हमारे आईटी स्टॉक्स को क्या हो जाता है भाई, हमारा आईटी थोड़ा सा कुछ नेगेटिव न्यूज़ आती है या कुछ भी थोड़ी बहुत ब्लॉक डील होती है, जैसे आज जो है कोफोर्ज की ब्लॉक डील हुई उसमें आईटी ठोक दिया दो परसेंट, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है कि हम लोग कब जो है वो ग्लोबल पिक्चर के साथ जो है वो एक इन लाइन जो है वो चलने वाले हैं। देखो यार, बहुत लोगों को इस चीज़ का बहुत गर्व था कि हम लोग डीकपल्ड हो चुके हैं, तो डीकपल्ड डीकपलिंग के मज़े हैं यार। देखो <laughs> जब हम लोग तेज़ी में डीकपलिंग थे तो मंदी में डीकपलिंग थे तब सब लोग खुश थे, अब तेज़ी में हम लोग डीकपल्ड हैं तो इसका भी आपको एंजॉय जो है वो करना चाहिए। बट फनी टॉक्स अवे, मैं जानता हूँ एज एन ऑप्शन बायर कितना मुश्किल है इस टाइप के मार्केट को ट्रेड करना। अगर आपने फर्स्ट हाफ का ये डाउन मूव मिस कर दिया, ठीक है, रेजिस्टेंस पे नहीं बेचा, तो पूरे दिन आपको कुछ नहीं मिला भाई, एक आध मूव मिलता है और उसके बाद मार्केट बिल्कुल साइडवेज और डेड हो जाता है। ये चीज़ पूरी हम लोगों को दिखाई दे रही है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है, देखिए निफ्टी की अगर मैं बात करता हूँ, एक क्रिटिकल पॉइंट जो मेरे को ध्यान में रखना है और जो चीज़ मेरे को समझ में आ रही है, that is put call ratio. Nifty का पुट कॉल रेशियो 0.61 है, ठीक है। बैंक निफ्टी का पुट कॉल रेशियो 0.59 है। It means aggressive call writing है, मैसिव मैसिव और एग्रेसिव कॉल राइटिंग है। तो देर आर टू सिचुएशंस जहां पे जो है वो चीज़ें खराब हो सकती हैं और चीज़ें बहुत अच्छी भी हो सकती है मार्केट के लिए, वो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़, ग्लोबल पिक्चर अगर आज रात को यूएस में इन्फ्लेशन डेटा आने से पहले बेहतर होती है, कल यूएस का इन्फ्लेशन डेटा याद रखिएगा, उससे पहले अगर यूएस मार्केट आज एक अच्छी रैली जो है वो देते हैं या फिर एक अच्छा अपमूव जो है वो देते हैं, there is a high probability कल के दिन शॉर्ट कवरिंग का एक ट्रिगर जो है वो हमें बनता हुआ दिखाई दे। फाइनेंशियल निफ्टी की एक्सपायरी है, मैसिव शॉर्ट्स बने हुए हैं सिस्टम में, बाजार ओवरसोल्ड है, तो देर इज़ अ प्रोबेबिलिटी एक शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर हो जाए कल के दिन में। अब वो ट्रिगर होने का लेवल कौन सा होगा वो मैं आपको बता देता हूं, वो है आपके लिए ये वाला लेवल, दैट इज सत्रह हज़ार आठ सौ पच्चीस। अगर हम सत्रह हज़ार आठ सौ पच्चीस के ऊपर सस्टेन करते हैं, मान लीजिए इस लेवल के ऊपर ही खुल जाए तो बहुत ही बढ़िया है, बट नीचे से भी इस लेवल को तोड़ते हैं हम लोग तो बहुत अच्छा ट्रेंड जो है वो अपने को देखने को मिलेगा। और उसके बाद on the on the upside में एटलीस्ट सत्रह हज़ार नौ सौ और आठ सौ अस्सी की जगह मेरे को बहुत आराम से दिखाई दे रही है, सौ पॉइंट की जगह तो मेरे को दिखाई दे रही है। Then we will discuss the targets in the Telegram group. बाकी जो अपडेट्स होंगी वो मैं टेलीग्राम ग्रुप पर ऑलरेडी शेयर कर दूंगा, तो उसकी चिंता आप ना करें, ठीक है। डाउन साइड की अगर बात करें तो सिंपल है यार, ये वाला स्विंग टूटे सत्रह हज़ार सात सौ बीस का, शॉर्ट कर देना बहुत आराम से। पहला टारगेट जो अपने को देखने को मिलेगा that would be around सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर। दूसरा टारगेट अगर हम देखें तो सत्रह हज़ार पाँच सौ नब्बे के टारगेट अपने को निफ्टी में देखने को मिल सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो ऑन the upside में जो शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर का लेवल है मेरे लिए बैंक निफ्टी में है इकतालीस हज़ार चार सौ पच्चीस का। फोर्टी वन फोर ट्वेंटी फाइव का लेवल एक शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर का लेवल जो है वो बन सकता है कल के दिन के लिए, जिसका टारगेट मेरे हिसाब से इकतालीस छः सौ साठ से लेकर इकतालीस सात सौ की जगह तीन सौ पॉइंट आपको कल बैंक निफ्टी में बहुत आराम से मिल सकते हैं इन लेवल्स के ऊपर, ठीक है। ऑन the down side में जब तक इकतालीस दो सौ पचास नहीं टूटता मैं शॉर्ट नहीं करूंगा। इकतालीस दो सौ पचास के नीचे अगर मार्केट जाता है तो मैं शॉर्ट करूंगा, टारगेट होगा फोर्टी वन थाउजेंड फिफ्टी का। निफ्टी फाइनेंस की बात कर लेते हैं, कल इसकी एक्सपायरी है, थोड़ी ड्राइंग्स वगैरह मैं रिमूव कर देता हूँ। तो ये आपके पास जोन है निफ्टी फाइनेंस में, ये जोन बहुत क्रिटिकल है कल के लिए। निफ्टी फाइनेंस अगर अठारह चार सौ पचास और अठारह तीन सौ नब्बे के आर पार निकलता है तभी आपको जो है सौ पॉइंट का एक आइदर साइड का मूव मिलेगा, ठीक है। अदरवाइज रेंज को प्ले करना, अठारह चार सौ पचास के आसपास सेल करना, अठारह तीन सौ नब्बे के आसपास बाय करना, ये एक रेंज जो है वो बनती हुई दिखाई दे रही है मेरे को निफ्टी फाइनेंस के अंदर। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।